सुन तु मेरा शेर है ना हां मैं तुझे बात बताता हूँ शेरों को भी इश्राम करना इसलिए तु सो जाना हां तो मुझे भी सोने देना है इश्वर लगता है इसे लोरी सुनाने पड़ेगी लोरी सुनाऊंगा फिर तु सो जाना हां लोरी पर दिर भर करता है क्या होगा हां सो जा सो जा सो जा भास कर आगे भी तु बोलो सुना जाओ सुना जाओ लोरी सुना जाओ मुझे सुला नहीं रुला रहे हैं वाँ अठी सुन्दर हुचुचु, हुचु, हुचु, हुचु हाई अधी अधम, अधी सुन्दर प्रारम तो होनी दीजिये, प्रेंजिक नी चायोत नी प्रेसंचा कर ली ना प्रेंजिक प्रेंजिक सोजा, सोजा अच्छा हुआ, वापुस हो गए अन्यता इनकी लोरी मेरे प्रान हर लेती वापुस अधा प्रेंजिक अधा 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 अरे बच्चे चोरी हो गए विजयनेगर से महाराज ने आपको शीगर बुलाया है बच्चे चोरी होए है अरे भासकर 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 कुछ कीजिए सहाइता कीजिए शांत हो जाइए और एक एक करके अपनी समस्या बताईए हमारे बच्चे को कौई उठा ले क्या ऐक क принता हमारे बच्चे को बच्चा लोग कbag साब महाराज को आप सबकीबात महाराज तक पहुंच चुकी है और महाराज भौर चिंता में आ है मेरा बच्चा मेरा बासकर मैं अपने बच्चे की रक्शा ने कर पाया क्या मू दिखाऊंगा मैं अम्मा और शार्दा को वही जो प्रते दिन दिखाते हैं हमें तो आदत हो गई है अब चिंता मत कीजे चिंता कई विशे है अम्मा शार्दा कैसे बोलो मुझे एक शमा कर दो हमारा बासकर कक्ष में है शया के नीचे शया के नीचे दत्तेली की वेकाल में उठा दिया आज़ा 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 ओली बाबा यह यहां कैसे पहुचा हमने पहुचाया जब तु घोड़े और गधे बेच कर सो रहा था धैन्यवाद बापू शही समय पे निकाल लिया बाहर मेरी तो शुआ से घोट रही थी वहां इन दोनों महारतियों का बस चलता तो पूरी रात मुझे शया के नीचे ही रखती परन तु इसे शया के नीचे तक्ये की खोली में क्यों डाला? हमने देखा कि आप सो रहे थे भासका रो रहा था अम्मा को तो पहले से संदे हो गया था पंडित रामा कृष्णा जी ओहो कहा ना चुप रहे हैं? कैसा संदे? बच्चा चोर के यहां होने का संदे? नहीं, आपके एक तामचर होने का संदे हमें नहीं, अम्मा को ये भगवान, ना तुमने बच्चा चोर को यहां देखा ना उसके यहां होने का संदे हुआ ना कोई चोर घर में घुसा फिर भी बच्चारे इस इस नन्ने से जीव को तक्ये की खोली में डाल के शेया के नीचे डाल दिया बच्चा चोर को मूर्ख बनाने के लिए क्या? हाँ, बच्चा चोर को मूर्ख बनाने के लिए हमने भासकर को तक्ये की खोली में और तक्ये को भासकर के पाल्ले में डाल दिया हे मा, मेरा भासकर तो बच्चा चोर से फिर भी बच जाएगा किन्तु इन दोनों से इसकी रक्षा कौन करेगा आप समझे मेरे बापू प्रती देम कैसे जेलता हूं मैं इन दोनों को चलो मेरे पीडा का अनुभवत हुआ बापू को आज्या हो तो हम कुछ बोलें कहिए आप भी कह लीजे आप ही शेश बचे हैं कहिए आपको स्मिरान करा रहा हूं कि महराज ने आपको दर्बार में तत्काल उपस्थित होने का आदेश दिया है जिब्दा आन पड़ी है विजे नगर के बच्चे चोरी हो गए है दो संकट की घड़ी है आपकी आवशकता है विजे नगर को शेगर चलिए बिना समय वेर्थ किये हरी तो पहले क्यों नहीं बताया बोल ही तो रहे थे हम पर आप इतने क्रोधित थे कि मुझे बोलने का कोई आउसर ही नहीं दिया आपने चली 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 महराज विजे नगर की प्रजा आत्यंथी चिंतित है हमना इस बतल कर ऐसा करना यह तो अपराद है इन्हें कैसे ग्यात हुआ कि हम भेश बदल कर वहाँ गए थे अपराद नहीं महाराज पाप है पाप अवश्य इसी नहीं बताया होगा बोलिए गरूर आप चुप क्यों है यह पाप नहीं तो और क्या है पाप नहीं है पाप नहीं पाप क्या से हो सकता है यह महाराज बच्चा चोड रात के साए में बच्चे चुरा रहे और आप कहरें कि यह पाप नहीं है ओर इस बच्चा चूड को इसका दन अवश्य मिलेगा मेल कर रहना चाहिए अवश्य मिलेगा ही कि, हम तो उसे रंगे हाथों पकड़कर वहिन पर फरस्मूं कर देते, यदि हम मंदिर में व्यासना होते थो. मंदिर में? है? अर्थात मंदिर में वो बहरूपिया बच्चा चोर नहीं था. आप थे? मंदिर? किस मंदिर की बात कर रहे हैं? हम तो अपने घर के मंदिर में थे. शदा से देवी मा के थ्यान में बैठे थे. गुरुवर, शिव अराधना छोड़कर देवी अराधना कबसे करने लगे या? तो क्या हुआ, पंडित रामकृष्णा? कभी-कभी दिन-चरिया बदलनी चाहिए. हाँ, अवश्य. और दिन-चरिया के साथ साथ आपने अपने कानों के कुंडल भी जुमके से बदल दिये. बाली बदल दी, जुमका पहन लिया. महराज का संदेश मिलते ही, जल्दी-जल्दी में हम बाली के सान पर वरुमाला का जुमका पहन आए. उतार दें. गुरुवर, पंडित रामकृष्णा, यहां बच्चे-चोरी हो रहे हैं और आप दुनों जुमके और बाली के विवाद में लगे हुए. जाहिए और उस बच्चा-चोर को ढूंड़िये. रातकाल से पूरु हमें वो बच्चा-चोर कारागार में बंद चाहिए. परन्तु महाराज, हम यह? किन्तु परन्तु नहीं, मामंत्री जी, परिणाम चाहिए हमें. अब जाएए कोतवाल के साथ. और उस प्रत्य घर के बाहर जहां बच्चे हैं, सुरक्षा बढ़ा दी जाए. मेरे गर की भी, मेरे गर की भी. परन्तु राम गृष्णा, आप चिंता महत कीजिए. हम आए ना? आप हैं उसी बात का तो भै है पंडित राम गृष्णा माराज आप चोर को पकरने की चिंता कीजिए भासकर हमारा ताइटल है हमारे रहते हुए भासकर को वो चोर हाथ भी नहीं लगा पाएगा भाजन के दिन्तो उन दोनों महिलाओं के आने जाने के कारण बच किया था तो चलो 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 अमार किससे टक रहे हैं मुझसे और किससे अच्छा आपसे टक रहे हैं यह आज भी बच जाएगा इस थुमे से कोई नहीं बचता साब मुर्चित हो जाएगे झाल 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 कर झाल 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 तो यह यह तुन्ने, तुन्ने सेंडी की अड़ामा. तुन्ने, तुम्हारे परिवारने, हमें मूर्ट पनाया. हमें, इस दुनिया की सबसे पड़ी जोको, यह तो सीधी चुनाओ दिये, अब तो तुम्हारे पच्चे को कोई नहीं बचा पाएगा. चाहे तुमने उसी कहीं पे भी चुपाया हो. वो तो महलाज ने हमें महल में बुला लिया, अन्यथा में लिए अशक की शाली बुझा है, मेले बतेजी की सुलक्षा का ली लेती ही. पहले अपने शरीर का बोच तो ठीक से उठा ले, बढ़ा आया मेरी सुलक्षा करने वाला. अगल हम यहां नहीं आते न, तो मैं उस चौल को पकल भी लेता. चाचू, चौल पकड़ना था, चूहा नहीं. वो कैसे? मेरे घर के हर स्थान पर चूहे पकलने वाले जाल बिछा दिये थे. चौल आता, तो उसका पेल जाल में फज जाता. फज जाता, तो चिलाता, चिलाता, तो मुसको तुलन पकल लेते. जा बात है, आपने सिद कर दिया कि आप मेरे चाचा है, घंटेकुमार. घंटी बजने लगी है, घंटेकुमार के मस्तुष्की की. बस, इस वल चे मिली एके प्लातना है, कि वो चोल आ है, और उसका पेल मिली जाल में फज है. इश्वर, रखता है उस चोड की दिष्टी अब मेरे भासकर पर है. महराज ने भासकर को महल बुलाकर इपको लुचित किया. किन्तो अब वो चोड मेरे हाथों से बचकर नहीं जा पाएगा. कोई ना कोई साक्षे तो अवर्शे ही छोड़ा होगा उसने. कि अवर्शे गुंडप्पे का काम होगा. अम्मा और शार्दा का दिमाग तो केवल चुगल खुरी में ही चलता है. कि अवर्शे ही चुगल खुगल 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 खुगल. हिम्मत रख, हिम्मत रख. तुझे उस चोर को पकड़ नहीं होगा. समझा? हाँ, मैं चोर को पकड़ूगा. मैं चोर को अवर्शे पकड़ूगा. कैसे, कैसे पकड़ूगा? कैसे पकड़ूगा खुगल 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 खुगल. देखो, अधिक चतुराई मत दिखाना. मैं मात्र दिखने में बूला भाला सा हूँ. और पंडित हूँ. कि तु मेरा प्रशिक्षन शक्तिशाली योध्राओं की तरह हुआ है. चतुर से चतुर चोर भी मुझसे नहीं टकला सकता. पाहिल की जनकार, असाथ कोई जानवरी आदम खुद नहीं है. ये तो महिला है. मुझे अधिक सावधानी बरत्नी होगी. देखो, तुम मेरी नर्मी का लाब मत उठाओ. तुम जो कई भी हो, मेरे हाथों से बचने ही पाओ. पुगी मेरे तारवाँ. ये, मा, रक्षा कन्ना. ये तो कोई स्त्री ही है. पर इसे कहीं तो देखा है मैंने. कहां देखा है? कहां देखा है? ये जो भी है, बहुत चदूर प्रतित होती है. कहीं ये भासकर को चुछ उड़े ना पहुंच जाए. मुझे भासकर की सुर्क्षा के लिए उसके पास जाना होगा. पुना बच क्या तेरा बच्चा रा मा? लेकिन कल में ही बचेगा. चाहे उसके लिए मुझे महले क्यों ना जाना पड़े. मैं उसे चुराओंगी. पुना बच्चा रा मा?